अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shama kitchen. आज शमा की किचन में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं सेंग की चटनी। ये सेंग की चटनी कुछ अलग है, अलग स्टाइल में। पहले मैं जो बताई वो अलग स्टाइल का था। तो चलिए आइए मेरे किचन में।
दोस्तों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलिए।
सबसे पहले एक तवा रख ली हूँ मैं, तवे को अच्छा गर्म होने दी हूँ और मैं सेंग, कच्चा सेंग है वो seengdana, ये सौ ग्राम सेंग मैंने इसके अंदर अच्छे से रोस्टेड कर ली हूँ। अच्छी तरह से भून ली ताकि इसके छिलटे सारे मैं निकाल सकूँ। इसको अच्छी तरह से लाल हुए तलक इसको भून लीजिए अच्छी तरह से, अलट पलट अलट पलट करके इसको अच्छी तरह से भून लीजिए। अच्छी अच्छी तरह से इसको भूनने के बाद इसको हम निकाल लेंगे। फिर इसके बाद में हम सूखी मिर्ची डालेंगे। सूखी मिर्ची ये तीखी वाली है दोस्तों, इसके लिए मैंने कम डाली हूँ, फीकी वाली नहीं है। इसके लिए अपने स्वाद के हिसाब से सूखी मिर्ची आप डाल सकते हो, तीखा कम ज़्यादा जितना करना है आपको। इसको भी अच्छी तरह से भून लेना है हमारे को। इसको भूनने के बाद हम ये ज़ीरा, दो चम्मच ज़ीरा इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये भी अच्छी तरह से भून लेंगे। और भूनने के बाद मैं सेंग के सारे छिलटे निकाल ली हूँ। अब एक मिक्सी जार में इसको डाल रही हूँ मैं। डालने के बाद में इसको सारा इसमें डाल दी हूँ। अभी ज़ीरा, लहसुन और सूखी मिर्ची ये भी सब इसके अंदर डाल के स्वाद के हिसाब से नमक डाल के मैं इसको मैं पीस लूँगी। एकदम पाउडर बारीक नहीं पीसना है दोस्तों, थोड़ा दरदरा ही पीसना है। सब इसके अंदर ऐड कर दी मैंने। अभी स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कर रही हूँ। अब इसको अच्छी तरह से मैं पीस लूँगी। देखो इस तरह से पीस लेना है। फिर एक कढ़ाई में तेल गरम करके एक दो दो चम्मच भर के मैंने तेल डाली हूँ और दो प्याज काट ली हूँ। ये प्याज को इसके अंदर में गोल्डन ब्राउन हुए तलक, जिस तरह बरिस्ता बनाते हैं हम उस तरह से प्याज को हमको बरिस्ता बनाना है। है ना, एक यूनिक चटनी है ना ये। ये मेरी बहू बना रही है, ये बहू के घर में बनाया जाता है चटनी, तो ये बहू की स्टाइल का चटनी है ये। तो ये इस तरह की चटनी भी आप ज़रूर खा के देखिए दोस्तों। देखो बरिस्ता मेरा बन के तैयार हो गया है।
इसी तरह लाल ब्राउन कर लेना है बरिस्ते को अच्छी तरह से। अब जो पिसा हुआ चटनी है हमारा सेंग का, ये पूरा इसके अंदर ही ऐड कर देना है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि वो तेल पूरा इस सेंग के अंदर जो हम चटनी पीसे उसके अंदर अब्जॉर्ब हो जाए। बस इतना ही काम होता है दोस्तों, लेकिन ये चटनी बहुत लाजवाब होती है। ये हर एक चीज़ में ये खा खा सकते हैं। खिचड़ी में, चटनी में, हर एक में, रोटी में, चपाती में, पराठे में बहुत अच्छा लगता है। तो चलो आइए मैं प्लेटिंग करके दिखाऊँ आपको। चलो मेरी चटनी मुकम्मल तैयार हो गई। फिर मिलती हूँ एक अच्छी सी न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।